हेलो एव्रिवान विल्कम बैक टू दे चैनल सो आज हम पॉलिटी से थोड़ा अलग और करेंट अफैर से थोड़ा अलग टॉपिक पर बात करने वाले हैं जो की है जोग्रफी और जोग्रफी में भी मेलनी आक्टिक ओशियन जो है उसके जितने भी सागर है उन सभी के बारे है उतला सागर आपने सुना होगा जिसकी जो ऑसत गहराई है वह 200 मीटर तक ही होती है बहुत ज्यादा गहरे नहीं होते उन्हें बोला जाता है शैलो ठीक है तो यह स्मॉलेस्ट और शैलोएस्ट ऑफ दो फाइफ मेजर ओशियन है इसमें कुछ छोटे-छोटे से सी हैं बा साप्तेव सी, कारा सी, बैरन सी, वाइट सी, वांडेल सी, ग्रीनलें सी, बिफिन बे, हट्सन बे, अमंट सन गल्फ और विफोर्ट सी यह सब ही जो है ओशियन आक्टिक ओशियन के अंतरगत आते हैं और इन सभी के बारे में थोड़ी-थोडी सी डीटेल हम देखेंगे तो सबसे पहले तो इक अंतरगत आता है तो सबसे पहले तो अक्टिक ओशियन के अंतरगत आता था इसके बाद आ क्रेंटा इंटा में पास पार लावराश्या और आइसलेंड यह भागॉलिक रूप से अगर हम देखें तो यह शेत्र इन कंट्रीज के शेत्र आक्टिक रीजन के अंदर गताते हैं और यह जो आप देख रहे हैं इस आक्टिक ओशियन में कई सारे सी आपको देखने को मिल रहे होंगे हर्टसन बे है ग्री चुक्ची सागर इसकी बेसिन कंट्रीज कौन सी है तो रश्या और यूएस है यह देखिए आपने चीज एफेक्ट पढ़ा होगा कि बेरिंग जलसंधी जो है बेरिंग जलसंधी रश्या और यूएस से इन दोनों के बीच में पढ़ती हैं दोनों को अलग करने का काम करती तो यहीं पर आपको यह चुक्ची सी देखने को मिलेगा इस एरिया में और बॉर्डर करता है तो अफकॉर्स अलास्का जो यूएसे का है और रश्या यह इसके आसपास पढ़ता है एस्ट और वेस्ट में इसके अलावा इधर देखिए वारंगल आइलंड है जो इसके वे सिथी रेखा है इंटरनाशनल डेट लाइन है जो इसके बीच से होकर गुजरती है नेक्स्ट है मारे पास एस्ट साइबेरियन सी इसका भी जो बेसिन कंट्रीज है रश्या और यूएसे दोनों है यहां देखिए यहां देखा था चुक्ची सी यह था वारंगल आइलंड यहां पर है इस्ट साइबेरियन सी ठीक है मेंली जो रश्या का साइबेरिया वाला रीजन है इसके अंतरकत यह पढ़ता है लेकिन बेसिन कंट्री इसकी यूएस से भी है अलास्का ठीक है कहां इसकी लोकेशन क्या है तो इच लोकेटेड बेट्वीन नॉर्थ से यह देखने वाले हैं और इस्ट में है चुक्ची सी और वारंगल आइलेंड ठीक है नेक्स्ट आ जाते हैं लापतेव सी पर तो इसकी बेसिन कंट्री पूरी तरह से रश्या है यह आप देखिए अभी अमने इस साइबेरियन सी देखा था इसी के बिल्कुल वेस्ट में है ला इसे यह बात में हैरें उच families को चलीके लापतेव सी तो इन दोनों पर बीच में यह बढ़ता है और स्सक्राइब है तो इसकी बेसिं आते हैं पूरी दरह से रश्या है यह आप देख स्कर्वें का है इसके लापतेव सी इससके वेस्ट में है बरन सी ठीक है यह तो हो गए सी अब हम अगर आइलेंड की बात करें तो यहां पर रश्या का आइलेंड है नुवाया जैमलिया यह इसके वेस्ट में पढ़ता है ठीक है और इस्ट में वही है जो पीछे हमने देखा था सेवर नाया जैमलिया यह भी रश्या का ही है तो क्योंकि बेस तो एक रिवर है कारा रिवर रश्या की इसके नाम पर इसका नाम पड़ा है और इसलिए यह इंपोर्टेंट है क्योंकि 1975 से 1988 में सोवेत युनियन उस समय का जो कि अब रश्या है उसने छे न्यूक्लियर सबमरीन रियक्टर्स और दस न्यूक्लियर रियक्टर्स इस रिवर म दोनों के कोस्ट पर लाए करता है नौर्वे देखे यह है लोकेशन नौर्वे की ठीक है तो यहां नौर्वे का कोस्ट है और यह है रश्या का कोस्ट और इसके बीच में है बैरन सी बैरन सी के वेस्ट में या फिर नौर्थ नौर्थ वेस्ट में एक आइलेंड है जो की न इसमें दो चीज़ें आपको बहुत अच्छे जयाद ही एक है कोला प्रायदीप या कोला पेनिसुला और दूसरा है केनिन प्रायदीप इनकी नाम आपने जुगर्फी में पढ़े होंगे तो इन दोनों प्रायदीप के बीच में हैं फायट सी और क्योंकि चारो तरफ से रहि यहां ही इसको घेरे हुए है इसलिए रशिया की सोवरानिटी यहां पर है रशियन सोवरानिटी है और यह जो सी है वाइट सी इसे रशिया का इंटर्नल वाटर का पार्ट समझा जाता है नेक्स्ट है हमारी वानेडेल स्वानेडेल सागर यह देखें लोकेशनियस के ज़ल नौरवे का है इस साईड ना इसके इससे स्वालबर्ड आइलेंड है किसका था वो नौर्वेग का था ठीक है तो इस तरह से बेसिन कंट्रीज की ग्रीन लेंड और नौर्वेग दोनों है इसे मेकिनले सी के रूप में भी जाना जाता है और यह जो सी है यह इस ऑप्स्ट्रक्टट बाइस बॉस्ट अफ बहुत मतलब जातर दिनों में साल के यहां पर आइस बफ जमी रहती है नेक्स्ट है हमारा ग्रीन लेंड सी ग्रीन लेंड सी इसमें इधर है ग्रीन लेंड और इस्ट साइड में देखें तो नौर्वेग आ जात साउथ में क्या है आइसलैंड है इसके नौर्थ में रेखें तो फ्राम स्ट्रेट है और आक्टिक ओशियन यह पढ़ता है इसके अलबावा वानडेल सी यह यह इसके नौर्थ में ही है और स्वालबर्ड ॅइलेंड या स्वालबर्ड आपके पहले को जोंकिन नौवे के जो घरीच इसे आर्किक ओशियन का समझ जाता है और कई आट्लांटिक और दूशियन का पर भी इसे माना जाता है नेक्स्ट है हमारा बैफिन वे या बैफिन की खाड़ी इसकी location देखें तो यह है being सागर यहां पर अफ्छेयह यहां पर एक है डेविड्वी स्ट्रेट इसके त्रू यह लेब्रडोर सी Państy से connected है फ़िए क्नेक्टेट क्या होता है स्ट्रेट एक एक समूद्र जिसे एक समूद्र दूसरे समूद्र से connect होता है तो यहां पर है Davis Strait जो की connect करता है Baffin Bay और Labrador Sea को और Labrador Sea जो है यह आगे Atlantic Ocean से connect करता है यहां पर जो पार्ट है Greenland का पार्ट है तो Greenland के West में पढ़ता है Baffin Bay और क्योंकि यहां Atlantic Ocean है इसका पार्ट है Labrador Sea और यह Davis Strait से Labrador Sea से connect करता है इसलिए गई बार Beffin Bay को North Atlantic Ocean का पार्ट भी समझा जाता है Next है Hudson Bay, Hudson की खाड़ी हमने पीछे भी वहाँ पर आपने ध्यान दिया होगा तो था यह है Hudson Bay, यहाँ पर जो है Beffin Strait था इधर यह जो है Beffin C है और यहाँ पर है Hudson Bay, Hudson की खाड़ी यहाँ पर एक Hudson Strait है ठीक है जिससे आगे Labrador Sea से यह भी कनेक्ट हो जाता है यह Canada के North Eastern साइड पर पढ़ता है Second largest bay on the planet है ठीक है, after the Bay of Bengal Bay of Bengal यह सबसे बड़ा bay है, largest bay है Second largest है Hudson Bay, ठीक है Basin Country इसकी है Canada और US और इसके अलावा एक और फेक्ट है कि Hudson Bay is also the largest inland sea in the world ठीक है, तो यह सबी चीज़े है Hudson Bay के बारे में Next है Amundsen Gulf इसकी Basin Country है Canada Location देखें, तो यहाँ पर है Amundsen Gulf और यह Banks Island and Victoria Island इन दोनों के बीच में है तो कहाँ पर है यह, यह है Banks Island, यह है Victoria Island और West में जाके यह Bufort Sea से मिल जाता है एक important चीज़ यहाँ पर यह है कि यह है Amundsen Gulf और इसके अलावा एक Amundsen Sea है और एक Amundsen Bay है तो इनसे confuse नहीं कीज़ेगा क्योंकि यह दोनों Antarctica में है ठीक है और हम अभी Arctic Region की बात कर रहे हैं Next है Bufort Sea, इसकी Basin Country Canada और USA है यह है Bufort Sea यह पूरा एरिया जो है यह है Alaska जो की USA का है और यह है Canada तो इसलिए Basin Countries यह दोनों है यहाँ पर यह देखिए Banks Island है यहाँ था Amundsen Gulf जो हमने पीछे देखा था और Canada की एक लॉंगेस्ट रिवर है यह देखिए Mackenzie River यह अपना जल बफ़र्ट सी में आकर ही गिराती है इसलिए भी इंपॉर्टन है याद रख सकते हैं सी का नाम रिवर का नाम याद रख सकते हैं और यह जो सी है frozen रहता है almost all year round तो अब यह लास्ट में है आप लोग के लिए question international date line crosses from which C, Laptev C, Chukchi C, Beaufort C या फिर Kara C I hope video आपको पसंद आई हो और चीजे समझ में आई हो और अगर पसंद आई हो तो like और share जरू कीजेगा thank you so much watching the video जय हिंद